Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं बेटा क्या है। An express train takes 1 hour less than a passenger train to travel 130 kilometre between Mysore and Bangalore. तो उसने क्या कहा है कि एक पैसेंजर ट्रेन है और एक एक्सप्रेस ट्रेन है। एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड क्या होती है, ज़्यादा as compare to passenger train के। तो उसने क्या कहा है कि मैसूर और बेंगलोर के बीच में डिस्टेंस जो है वो 130 किलोमीटर का है, 132 का। और जो एक्सप्रेस ट्रेन है वो पैसेंजर से 1 आवर लेस लेती है, कम लेती है इस डिस्टेंस को ट्रेवल करने में। नेक्स्ट क्या कहा है, if the average speed of the express train is 11 kilometre per hour, express train की एवरेज स्पीड क्या हो, 11 किलोमीटर पर आवर मोर हो, ज़्यादा हो, than that of the passenger train, passenger train से, find the average speed of the two train. तो दोनों ट्रेन्स की स्पीड हमने क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। तो चलिए बेटा इस क्वेश्चन को कैसे करना है, सबसे पहले क्या मानेंगे हम, ये मान लेते हैं ये हमारा क्या है, मैसूर है और ये है बेंगलुरु। इनके बीच में डिस्टेंस कितना दे रखा है, 132 किलोमीटर। दो ट्रेन है, पैसेंजर ट्रेन और एक्सप्रेस ट्रेन। तो पैसेंजर ट्रेन की स्पीड मान लेते हैं, let average speed of, let average speed of passenger train, passenger train क्या मान ली, एक्स किलोमीटर पर आवर। ये क्लियर होगा आपको। नेक्स्ट क्या कहा है उसने कि अगर मान लिया एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड कितनी इंक्रीज कर दी जाए पैसेंजर ट्रेन से 11 किलोमीटर पर आवर, क्या कर दी जाए, 11 kilometre per hour speed increase कर दी जाए, तो average speed of express train क्या हो जाएगी, average speed of express train, passenger की एक्स थी तो उसकी क्या हो जाएगी बेटा, एक्स प्लस 11। ये आ गई हमारी average speed of express train. इससे क्या है, 11 आवर, 11 किलोमीटर पर आवर ज़्यादा। तो उसने क्या कहा है, एवरेज स्पीड फाइंड आउट करनी है अब हमने। तो हमारे पास फॉर्मूला होता है, हमने पढ़ा है, टाइम is equal to किसके होता है बेटा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड के। Time is equal to distance by speed. इस टाइप के क्वेश्चन हम प्रीवियस वीडियोज में काफ़ी कर चुके हैं, तो यही फॉर्मूला यूज हो रहा है, time is equal to distance by speed. अब टोटल डिस्टेंस कितना गिवन है, 132 किलोमीटर, और स्पीड कितनी है एक्स, तो टाइम निकल जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे लिख लेंगे टोटल डिस्टेंस जो गिवन है, डिस्टेंस कितना है गिवन 132 किलोमीटर। तो टाइम देख लेंगे अब, time taken by passenger train, passenger train. तो पैसेंजर ट्रेन कितना टाइम ले रही है वो उस डिस्टेंस को ट्रेवल करने में, तो डिस्टेंस कितना था बेटा 132, और पैसेंजर ट्रेन की स्पीड क्या है x, तो 132 by x. Next same as it is लिख लेंगे, time taken by express train. Express train distance same travel कर रही है 132, स्पीड क्या है उससे 11 ज़्यादा, तो एक्स प्लस 11। ये आगे हमारे पास क्या आ गया टाइम टेकन। अब उसने क्या कहा है, अब पैसेंजर ट्रेन का टाइम क्या होगा ज़्यादा, इसका टाइम क्या होगा कम, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना कहा है उसने, वन आवर का डिफरेंस है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देख लेंगे बेटा, 132 by x minus 132 by x plus 11 is equal to किसके है 1 के। दोनों का डिफरेंस कितना है 1 आवर। इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, यहाँ पे एलसीएम कितना आ जाएगा एक्स और एक्स प्लस वन का, x into x plus one eleven, x से x cancel, x plus one eleven into one thirty two, तो one thirty two into x plus eleven minus one thirty two, x plus eleven से एक्स प्लस इलेवन कैंसिल, तो एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो into x is equal to one. इसके अंदर मल्टीप्लाई की वन थर्टी टू की एक्स के साथ, तो one thirty two x plus one thirty two की और इलेवन की मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा fourteen fifty two minus one thirty two x upon में इनकी मल्टीप्लाई करेंगे एक्स की एक्स के साथ एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स की इलेवन के साथ eleven x is equal to one. इसके अपॉन में भी क्या मान लेंगे वन। One thirty two x से one thirty two x cancel, तो क्या कर लेंगे अब क्रॉस मल्टीप्लाई, वन की मल्टीप्लाई की बेटा फोर फिफ्टी टू से, तो क्या आ जाएगा fourteen ओ fourteen fifty two, sorry fourteen fifty two is equal to x square plus eleven x की वन से करेंगे तो क्या आएगा x square plus eleven x. अब ये क्या करेंगे फोर्टीन फिफ्टी टू को क्या करेंगे हम लेफ्ट और राइट हैंड साइड ले जाएंगे, तो इक्वेशन क्या आ गया x square plus eleven x minus में fourteen fifty two is equal to zero. इसको अब क्या करना है हमने फैक्टराइज करना है, x square plus eleven x minus fourteen fifty two is equal to zero. अब क्या करना है, सम जो आए वो प्लस इलेवन आए और प्रोडक्ट जो आए माइनस फोर्टीन फिफ्टी टू आए, तो सम जो आए वो क्या आए इलेवन और प्रोडक्ट जो आए वो क्या आए माइनस का फोर्टीन फिफ्टी टू आए। तो ऐसे फैक्टर फाइंड आउट करने हैं हमने, सम पॉजिटिव आना चाहिए तो यहाँ पे फैक्टर आ जाएंगे हमारे फोर्टी फोर इंटू थर्टी थ्री, तो सम जो पॉजिटिव आना चाहिए तो ये क्या, इसको क्या ले लेंगे पॉजिटिव, इसको ले लेंगे नेगेटिव। तो फैक्टर क्या आ गए एक्स स्क्वेयर प्लस का फोर्टी फोर एक्स माइनस का थर्टी थ्री एक्स माइनस का फोर्टीन फिफ्टी टू।
इन दोनों में से क्या आ गया, एक्स कॉमन, अंदर क्या बच गया एक्स प्लस फोर्टी फोर माइनस का थर्टी थ्री, अंदर क्या बच गया एक्स प्लस, प्लस फोर्टी फोर, क्योंकि माइनस कॉमन ले चुके। फैक्टर क्या आ गया एक्स माइनस थर्टी थ्री और एक्स प्लस फोर्टी फोर। इन दोनों को क्या करेंगे, जीरो के equal, x minus thirty three equal to zero और x plus forty four equal to zero. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ गई थर्टी थ्री और एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या आ गई माइनस का फोर्टी फोर। इसको क्या कर देंगे रिजेक्ट, क्योंकि स्पीड जो है वो नेगेटिव नहीं होगी। तो x equal to thirty three आ गया, तो average speed of passenger train क्या आ गई, स्पीड ऑफ पैसेंजर ट्रेन क्या आ गई थर्टी थ्री किलोमीटर पर आवर। और स्पीड ऑफ एक्सप्रेस ट्रेन क्या हो जाएगी, एक्सप्रेस ट्रेन इससे इलेवन ज़्यादा थी तो थर्टी थ्री प्लस इलेवन कितनी होगी बेटा, फोर्टी फोर किलोमीटर पर आवर। यही हमने फाइंड आउट करना था। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। क्वेश्चन को वेरीफाई करना है तो वैल्यूज़ को क्या करेंगे, यहाँ पे इस इक्वेशन में पुट करके देखेंगे। Left hand side equal to right hand side है तो हमारा क्वेश्चन क्या है बिल्कुल करेक्ट, अदरवाइज क्वेश्चन में कहीं प्रॉब्लम है। अगर कोई डाउट हो क्वेश्चन में तो मुझे कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.